नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel focus power पे। तो आज हम लेकर आए हैं 1000 mcq की सीरीज का पार्ट 20। तो ये क्लास ट्वेंटी क्लास होने वाली है, जो आपके BRO vehicle mechanic exam, ITBP motor mechanic exam, ALP technician के एग्जाम स्टेज 2 में, और जो भी मोटर मैकेनिक से संबंधित एग्जाम है उन सभी में हेल्पफुल होने वाले हैं। और अगर आप आईटीआई में मोटर मैकेनिक ट्रेड से आईटीआई कर रहे हैं तो आपके थ्योरी पेपर के लिए भी ये क्लास काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाली है। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, आपके लिए इसमें रोज़ वीडियो आती रहेगी। शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। What is the name of part marked as X in the spark plug. तो ये जो स्पार्क प्लग दिया गया है जिसमें जो ये निशान बनाया गया है एक्स के द्वारा, जिसे दिखाया गया है जिस पार्ट को, तो इस पार्ट का क्या नाम होता है? तो इसका पार्ट का नाम है insulator. Option number C right answer होगा। तो don't worry, आपको इंग्लिश में क्वेश्चन दिख रहे होंगे पर हिंदी में भी पूरा एक्सप्लेन किया जाएगा, तो आप वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो सेकंड क्वेश्चन है, which type of sensor located at the exhaust manifold. तो एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड में कौन सा सेंसर लगा होता है या फिट रहता है? तो कौन सा रहता है? ऑक्सीजन सेंसर फिट रहता है। Option number B right answer होगा। Next question, what is the name of part marked as X in the rotor assembly. तो ये रोटर असेंबली होती है, तो इसके अंदर जो ये एक्स के द्वारा पार्ट दिखाया गया है तो इस पार्ट को किस नाम से जाना जाता है? तो किस नाम से जाना जाता है? स्लिप रिंग के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, what is the purpose of alternator. तो अल्टरनेटर का क्या उद्देश्य होता है? तो क्या उद्देश्य होता है अल्टरनेटर का? Option number C right answer होगा, produce constant electric electric supply at high RPM. तो क्या है, जो इलेक्ट्रिक सप्लाई है उसकी कांस्टेंट सप्लाई करता है, हाई आरपीएम हो लो आरपीएम हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिफ्थ क्वेश्चन है, what is the gas filled in the sealed beam headlight. तो जो हेडलाइट होती है, सील्ड बीम हेडलाइट होती है, उसमें कौन सी गैस को भरा जाता है? तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा, ऑर्गन गैस भरी जाती है। Next question, what is the purpose of indexing pin provided in the bulb case. तो बल्ब केस में जो इंडेक्सिंग पिन प्रोवाइड कराई जाती है यानी दी जाती है, तो उसका उद्देश्य क्या होता है? ऑप्शन है complete the circuit, retain the bulb in the socket sir in the socket. तो यही आंसर इसका राइट होगा, option number B, retain the bulb in the socket. Next question, what is the purpose of engine immobiliser. तो इंजन का जो इमोबिलाइजर होता है उसका क्या उद्देश्य होता है? तो राइट आंसर होगा इसका prevent from starting the engine. तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा, यानी कि इंजन को स्टार्ट होने से बचाने का काम करता है। Next question, what is the firing order of four cylinder engine. तो फोर सिलेंडर इंजन का फायरिंग ऑर्डर क्या होता है, ये तो सबको पता होगा, तेरह बयालीस, one three four two, option number A right answer होगा। अगला प्रश्न, what is the name of sensor. तो इस सेंसर का जो चित्र में सेंसर बताया गया है, तो इस सेंसर का क्या नाम होता है, तो क्रैंक पोजीशन सेंसर होगा। तो फटाफट से करेंगे ताकि जल्द कम समय में आपके ज़्यादा क्वेश्चन तैयार हो सके। Next question, how many spark plugs are ignited at the same time in the distributorless ignition system. तो इग्निशन सिस्टम में एक होता है डिस्ट्रीब्यूटरलेस इग्निशन सिस्टम होता है। तो ये एक सवाल ये पूछ रहा है कि जब डिस्ट्रीब्यूटरलेस इग्निशन सिस्टम हम प्रयोग करते हैं तो उसमें कितने स्पार्क प्लग एक साथ इग्नाइट हो सकते हैं या स्पार्क कर सकते हैं एक टाइम पे। तो कितने होते हैं, दो, दो स्पार्क प्लग एक साथ चिंगारी दे सकते हैं या स्पार्क हो सकते हैं डिस्ट्रीब्यूटरलेस इग्निशन सिस्टम में। अगला प्रश्न है, what is the purpose of condenser in the ignition system. तो इग्निशन सिस्टम में कंडेंसर का क्या काम होता है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा, prevent arcs at the point. तो जो पॉइंट में चिंगारी बनती है उसको रोकने का काम करता है, option number C right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the function of ignition coil. तो इग्निशन कॉइल का क्या कार्य होता है, तो क्या कार्य होता है इग्निशन कॉइल का, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा, step up low voltage to high voltage. तो क्या करता है, जो लो वोल्टेज होता है उसको हाई वोल्टेज में बदलने का काम कौन करता है, ignition coil. Next question, which sensor is use to sense vibration. तो कौन सा सेंसर होता है जो वाइब्रेशन को सेंस करता है, महसूस करता है, तो कौन सा होता है, engine knocking sensor, option number A इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the advantage of E F I engine management system. तो इंजन मैनेजमेंट सिस्टम में ई एफ आई का क्या एडवांटेज होता है। तो सबसे पहले इसमें ई एफ आई को बता देता हूँ कि ई एफ आई की फुल फॉर्म क्या होती है। तो क्या होती है ई एफ आई की full form, electronic, electronic fuel injection. तो ये होता है इसकी फुल फॉर्म ई एफ आई की। अब आपको आसानी होगी कि क्या इसका पर्पस हो सकता है। तो ऑप्शंस देख सकते हैं आप, increase thermal efficiency, increase mechanical efficiency, better starting and acceleration, या फिर इफेक्टिव फ्यूल डिस्ट्रीब्यूशन अचीव। तो जैसे कि आपको अगर फुल फॉर्म पता होगी E F I, E F I की, तो आप आसानी से इसका आंसर दे सकते हैं। तो क्या होगा, फ्यूल से संबंधित था तो क्या होगा, इफेक्टिव फ्यूल डिस्ट्रीब्यूशन अचीव्ड। तो क्या होता है, जिसमें ईएफआई यूज़ किया जाता है उसमें डिस्ट्रीब्यूशन, जो फ्यूल के डिस्ट्रीब्यूशन है वो अच्छे तरीके से काम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the name of part marked as X in the starting system. तो ये जो चित्र बत-, ये जो चित्र बनाया गया है स्टार्टिंग सिस्टम का चित्र है ये, इसमें जो ये एक्स के द्वारा ये पार्ट दिखाया गया है, तो इस पार्ट का क्या नाम होता है, तो क्वेश्चन में ये पूछा गया है। तो क्या होगा इसका नाम? स्टार्टिंग मोटर, जिसको हम सेल्फ मोटर भी कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा, starting motor. Next question, what is the type of starting system. तो ये कौन से टाइप का स्टार्टिंग सिस्टम है, ये जो चित्र में दिया गया है। तो ये इस चित्र को काफ़ी ध्यान से देख, देखिए, क्योंकि इसी तरीके का दूसरा चित्र होता है लेकिन उसमें ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं होता, तो उसमें ऐसे चांसेस गलत हो, गलत हो सकते हैं आंसर देने के। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा, over running clutch, option number A इसका राइट आंसर होगा। Next question, what is the type of device. तो ये जो चित्र में बताया गया है ये कौन सा यंत्र है, तो क्या है ये? अल्टरनेटर है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। Next question, what is the material use to make diode. तो डायोड को बनाने में कौन सी धातु का प्रयोग किया जाता है? क्वेश्चन ये पूछ रहे हैं कि डायोड बनाने में किस धातु का प्रयोग किया जाता है, तो किसका किया जाता है? सिलिकॉन का। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the minimum RPM of crank shaft required to start the engine. तो इंजन को स्टार्ट करने के क्रैंक शाफ्ट के मिनिमम आरपीएम यानी कि कम से कम कितना राउंड पर मिनट घूमना चाहिए क्रैंक शाफ्ट इंजन को स्टार्ट करने के लिए, कितनी ज़रूरत होती है, तो कितनी होती है? 100 आरपीएम होती है, यानी कि 100 आरपीएम पर स्टार्टिंग, स्टार्टिंग मोटर से यानी कि इंजन स्टार्ट हो जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। Next question, where the starter motor located. तो जो स्टार्टर मोटर होता है वो कहाँ फिट रहती है या कहाँ लगाई जाती है, तो कहाँ लगी रहती है starter motor? Rear side of engine. तो रियर साइड ऑफ इंजन क्यों लगी रहती है? क्योंकि फ्लाई व्हील भी रियर साइड ऑफ इंजन लगा रहता है, यानी कि इंजन की पीछे की तरफ लगा रहता है। तो क्या होता है, स्टार्टर मोटर का जो पिनियन होता है वो फ्लाई व्हील के रिंग गियर के साथ मैश होके उसको घुमाने की कोशिश करता है और घुमाता है, जिससे कि इंजन स्टार्ट हो जाता है। तो इसीलिए क्या दोनों चीज़ क्या होगी, रियर साइड में होगी इंजन के, फ्लाई व्हील भी और स्टार्टर मोटर भी। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, what is the function of diode. तो डायोड का क्या कार्य होता है? तो क्या कार्य होता है, एसी, एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है, यानी कि अल्टरनेटिव करंट को डायरेक्ट करंट में बदलने का काम करता है डायोड।
Next question, what will be the result of loose belt drive of the alternator pulley. तो अगर अल्टरनेटर पुली की जो बेल्ट लगी रहती है जिससे उसको ड्राइव मिलती है अल्टरनेटर को, तो अगर वह बेल्ट ढीली है तो उसका क्या रिजल्ट आता है, तो क्या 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 दिक्कत आती है या क्या होता है। तो इसका राइट आंसर होगा charge at high high rate या फिर low voltage output from alternator. तो राइट आंसर इसका क्या है, ऑप्शन नंबर बी है, low voltage output from alternator. तो क्या होगा, जैसी बेल्ट ढीली होगी तो उससे क्या होता है, जो लो आउटपुट देती है अल्टरनेटर, लो वोल्टेज आउटपुट देता है। Option number B right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the colour of front indicator lamp. तो फ्रंट इंडिकेटर लैम्प का कौन सा कलर होता है, तो क्या होता है, वाइट, वाइट कलर होता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the expansion of LED. तो एलईडी का एक्सपेंशन क्या है, यानी कि एलईडी का पूरा नाम क्या होता है, तो क्या होता है, लाइट इमिटिंग डायोड्स। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। Next question, question number 25, where the red colour indicator lamps are provided in the vehicle. तो लाल कलर के जो इंडिकेटर लैम्प होते हैं वो कहाँ पे दिए जाते हैं गाड़ियों में, या कहाँ लगे होते हैं गाड़ियों में, तो कहाँ लगे रहते हैं, रियर साइड में लगे रहते हैं। Option number D right answer होगा। Next question, what is the use of tail light. तो टेल लाइट का क्या प्रयोग होता है, तो क्या होता है, इंडिकेशन टू व्हीकल बिहाइंड। तो जो पीछे वाली गाड़ी है उसको इंडिकेशन देना, यानी कि उसको सचेत करने के लिए या कुछ जानकारी देने के लिए कि आग, आगे वाला ड्राइवर क्या करना चाह रहा है, गाड़ी को स्लो कर रहा है या फिर रोकना चाह रहा है, तो जो भी है वो इंडिकेशन देता है टेल लाइट पीछे वाले व्हीकल्स को या पीछे वाले ड्राइवर को। Next question, which light give indication to the vehicle behind during night drive. तो नाइट ड्राइव, नाइट ड्राइव के टाइम पे कौन सी व्हीकल की कौन सी लाइट इंडिकेशन देने का काम करती है, तो राइट आंसर होगा इसका tail light, option number A right answer होगा। Next question, which circuit provide miniature bulb to know the work working gauge. तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कर दूंगा, अभी कंफर्म नहीं है, इसमें थोड़ा कंफ्यूजन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, which lighting circuit provided with deep and dim switch. तो किसमें होते हैं डीप और डिम स्विच, किसमें हो, कौन से लाइटिंग सर्किट में होती है, तो किसमें होती है, ए में parking light, parking light circuit में डीप और डिम स्विच की लाइट सर्किट होते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the type of horn. तो ये कौन से टाइप का हॉर्न है जो चित्र में दिखाया गया है, तो कौन सा एयर हॉर्न है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, what is the expansion of ICAT in vehicle safety system. तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थोड़ा लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो ये आपके एग्जाम में आ सकता है। तो ICAT की फुल फॉर्म बतानी है, किसके बेस पे वो रिलेट है, व्हीकल सेफ्टी सिस्टम से रिलेटेड। तो व्हीकल सेफ्टी सिस्टम से रिलेटेड ICAT की पूरा नाम आपको बताना है। तो ICAT का पूरा नाम होता है intelligent computerised anti theft system. तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। क्या? Intelligent computerised anti theft system. Next question, what what is the name of part marked as X in the airbag inflator module. तो जो एयरबैग इन्फ्लेटर मॉड्यूल होता है उसमें जो ये पार्ट मार्क कर रखा है एक्स से, तो इस पार्ट का क्या नाम होता है? तो क्या नाम होता है इसका? Steering column. Option number C इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the type of horn. तो ये जो चित्र में दिखाया गया है तो ये कौन से टाइप का हॉर्न है? तो कौन सा है? Bulb horn. Option number A इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which sensor used for safer parking of vehicle. तो गाड़ी को जब पार्क करते हैं तो उस टाइम पे कौन सा सेंसर प्रयोग होता है जिससे कि गाड़ी सेफ तरीके से पार्क हो, यानी कि कहीं कुछ गाड़ी में डैमेज ना हो। तो सेफ तरीके से पार्क करने के लिए कौन से सेंसर का प्रयोग होता है गाड़ियों में? तो कौन सा होता है? प्रॉक्सीमेट सेंसर। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। Next question, how to confirm the satisfactory function of airbag system. तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको कैसी तसल्ली होगी कि आपका एयरबैग सिस्टम काम कर रहा है? तो कैसे कंफर्म करोगे आप कि हाँ हमारी मेरी गाड़ी का एयरबैग सिस्टम बिल्कुल ओके है? तो राइट आंसर होगा इसका option number C, warning light on and flash few times and go out during starting. तो समझा देता हूँ क्या होगा। जब आप इग्निशन चालू करेंगे अपनी गाड़ी का तो उसमें क्या होगी, एयरबैग की लाइट आएगी और कुछ टाइम तक वो फ्लैश करती रहेगी। जैसे ही आप गाड़ी को स्टार्ट कर दोगे, सेल्फ मारोगे, तो वो क्या स्टार्ट होने के बाद एयरबैग की लाइट दिखनी बंद हो जाएगी। अगर ऐसा हो रहा है तो आपका एयरबैग सिस्टम प्रॉपर तरीके से काम कर रहा है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। Next question, which is the most commonly used wiper in all motor vehicle. तो मोस्ट कॉमनली यानी कि ज़्यादातर कौन सा वाइपर यूज किया जाता है सभी गाड़ियों में? तो किस तरीके का वाइपर यूज किया जाता है? इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड वाइपर। तो जो वाइपर होते हैं जो शीशा साफ करते हैं, तो वो किसके किसके कारण घूमते हैं? जो इलेक्ट्रिक मोटर होती है उसके उसके कारण घूमते हैं। तो इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड वाइपर्स होते हैं। Option number A right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the necessity of wiper unit. यानी कि नेसेसिटी मीन्स ये पूछ रहा है कि वाइपर यूनिट का काम क्या है, बेसिकली जो मेन पर्पस क्या होता है। तो क्या है, to see road and traffic clearly, यानी कि शीशा साफ करेगा तो क्या होगा, ड्राइवर जो बैठा रहेगा अंदर गाड़ी में उसको रोड काफ़ी तरी, अच्छे तरीके से साफ दिखेगी और ट्रैफिक जो आगे गाड़ियाँ हैं वो सब अच्छे तरीके से साफ दिखेगी। तो यही है वाइपर यूनिट का मेन काम। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
नेक्स्ट है what is the what is the device used in air conditioning system. तो ये एयर कंडीशनिंग सिस्टम का एक यंत्र है, यानी कि डिवाइस है एसी सिस्टम का। तो ये इसका नाम क्या है? तो क्या नाम है इसका? कंप्रेसर। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। तो एसी सिस्टम का ये कंप्रेसर होता है। नेक्स्ट है what is the name of device. तो इस डिवाइस का नाम क्या है, इस यंत्र का क्या नाम है? तो ये भी एसी सिस्टम से रिलेटेड है और इसका नाम होता है expansion valve. Option number D right answer होगा। तो एक्सपेंशन वाल्व कहाँ लगा रहता है? पैसेंजर कंपार्टमेंट में, जो हवा हवा छोड़ने का काम करता है वो एक्सपेंशन वाल्व भी करता है, और जो इन डक्ट होते हैं, एसी डक्ट होते हैं, उसके बिल्कुल पीछे लगा रहता है expansion valve. Next question, what is the function of condenser. तो कंडेंसर का फंक्शन क्या होता है, यानी कि कार्य क्या होता है? तो क्या करता है? कन्वर्ट रेफ्रिजरेंट टू वेपर। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। रेफ्रिजरेंट को किसमें? वेपर में बदलने का काम करता है। अगला प्रश्न है where the vehicle identification number is placed in the vehicle. यानी कि जो विन नंबर होता है गाड़ी का, व्हीकल आइडेंटिफिकेशन नंबर, तो वो गाड़ी में कहाँ लगा होता है, कहाँ प्लेस होता है? तो राइट आंसर होगा इसका फ्रंट चेचिस पे प्लेस होता है। Option number B right answer होगा। जो विन नंबर होता है वो फ्रंट चेचिस पे लगा रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the minimum age limit to drive the vehicle as per traffic rules. तो जो ट्रैफिक रूल्स है, ट्रैफिक रूल के अनुसार कितनी उम्र होनी चाहिए गाड़ी को चलाने के लिए? तो कितनी है? 18 साल। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है which sign board is compulsory to drive a car by the learner licence holder. तो जो लर्नर लाइसेंस होल्डर होता है उसको क्या कंपलसरी है कि जब वो गाड़ी कार चलाए तो उस समय उसको कौन सा साइन बोर्ड यूज़ करना चाहिए? अगर वो लर्नर लाइसेंस होल्डर है या गाड़ी सीख रहा है तो क्या है, उसको एल साइन का प्रयोग करना चाहिए। तो आपने देखा भी, नोटिस भी करा होगा, तो काफ़ी गाड़ियों में क्या जब कोई लर्नर लाइसेंस या गाड़ी सीख रहा होता है तो उसकी रेड टेप से या किसी भी चीज़ से एल एल करके बनाया रहता है गाड़ी में। तो उसका मतलब यही है कि जो ड्राइवर है और औरों को सचेत करना कि हाँ जो आगे या पीछे वाला जो ड्राइवर है वो लर्नर लर्निंग लाइसेंस पे अभी चल रहा है, यानी कि गाड़ी सीखने का ही कोशिश कर रहा है। तो नेक्स्ट चलते हैं अगले प्रश्न पे। तो अगला क्वेश्चन है why power window are operated, sorry why power windows are provided with lock out switch controlled by a driver. तो जो पावर विंडो का लॉक आउट स्विच होता है वो ड्राइवर के द्वारा क्यों कंट्रोल करा जाता है, तो किस लिए दिया जाता है वो, तो किस लिए? प्रिवेंट एक्सीडेंट। तो एक्सीडेंट से बचने के लिए सभी जो पावर विंडो होती है, चाहे पीछे की विंडो हो आगे की हो, तो सबका कंट्रोल क्या ड्राइवर के पास होता है, ताकि एक्सीडेंट से बचा जा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है where the driver to avoid sound horn along with speed limit.
तो जो स्पीड लिमिट है और हॉर्न की आवाज़ है कहाँ पे अवॉइड करना चाहिए ड्राइवर को, यानी भी कहाँ पे यूज़ नहीं करना चाहिए। स्पीड लिमिट हाई नहीं होनी चाहिए या साउंड हॉर्न बजाना नहीं चाहिए। तो कहाँ पे? नियर स्कूल एंड हॉस्पिटल। तो हॉस्पिटल और स्कूल के स्कूल के आसपास के स्पीड लिमिट भी बिल्कुल कम कर देनी चाहिए और हॉर्न का भी नेसेसरी प्रयोग नहीं करना चाहिए। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which light signal want to stop और स्लो डाउन अ व्हीकल। तो कौन सा लाइट का सिग्नल रोकने और गाड़ियों को स्लो करने का संकेत देता है? तो कौन सा देगा? ब्रेक लाइट। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। Next question, where the ambient temperature sensor is located in the vehicle. तो जो एम्बिएंट टेम्परेचर सेंसर होता है वो व्हीकल में कहाँ लगा रहता है? तो बिहाइंड द ग्रिल लगा रहेगा। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। Next question, which device act as a evaporator temperature sensing switch. तो कौन सा device evaporator temperature sensing switch होता है? तो कौन सा यंत्र इवेपोरेटर तापमान को सेंस करने का स्विच होता है? तो कौन सा होगा? नाम से ही पता चल रहा है, थर्मोस्टेटिक स्विच। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what does the first unit identify in the scan tool letter code. तो जो स्कैन टूल होता है जिससे हम फॉल्ट को फॉल्ट को पकड़ने का काम करते हैं व्हीकल्स में, तो उसमें जो स्कैन स्कैन टूल्स में सबसे पहले जो कोड आता है, सबसे पहला जो लेटर बना रहता है, तो वो किस चीज़ को दर्शाता है, क्या चीज़ दर्शाता है? तो क्या दिखाता है? टाइप ऑफ एरर, यानी कि कौन सा टाइप का दिक्कत आपकी गाड़ी में है। तो सबसे पहला जो लेटर होगा, तो जैसे कुछ भी है एल ए एक्स ऐसा कुछ है, तो ये क्या जो फर्स्ट लेटर होगा वो क्या टाइप ऑफ एरर दिखाएगा कि आपकी गाड़ी में क्या प्रॉब्लम है। बाकी वो मैन्युफैक्चर के अनुसार होगा कि किस कोड पे कौन सा फॉल्ट लिखा है, वो आपको मैनुअल में चेक करना पड़ता है। तो क्या दिखाता है वो? टाइप ऑफ एरर दिखाता है जो फर्स्ट लेटर होता है स्कैन टूल का। Next question, what is the motive of vehicle information report. तो व्हीकल इंफॉर्मेशन रिपोर्ट का क्या उद्देश्य होता है? तो क्या होता है? Provide information about vehicle registration history. तो जो व्हीकल की रजिस्ट्रेशन हिस्ट्री होती है उसको प्राप्त करने की या प्रोवाइड कर इंफॉर्मेशन इकट्ठे करने की या प्रोवाइड करने के लिए ये क्या व्हीकल इंफॉर्मेशन रिपोर्ट का जो मेन मोटिव होता है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। तो अगर आपकी आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। I hope आपको सारे क्वेश्चन समझ आ गए होंगे। तो अगर आपने इससे पहले की क्लासेस नहीं देखी हैं तो 19 क्लासेस 1000 mcq series की अपलोड कर चुके हैं हम, तो वो आप चेकआउट कर सकते हैं आपके BRO vehicle mechanic exam और अदर जो भी आपके मोटर मैकेनिक से संबंधित एग्ज़ाम है, तो उसके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।